नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास iqoo 11 है, 11 Pro है, तो यहाँ पे आप app lock change कैसे कर सकते हैं। अब app lock दिखा देती हूँ मैं, जैसे कि यहाँ पे मैंने app lock सेट किया हुआ है, तो यूज़ पासवर्ड पे जाके दिखा देती हूँ। अभी मैंने pattern lock सेट किया हुआ है, है ना, तो मेरे को चेंज करना है, तो इसके लिए जाएंगे बैक और सेटिंग पे क्लिक करेंगे। सेटिंग पे जाने के बाद स्क्रॉल करेंगे और यहाँ सिक्योरिटी का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे और इसके बाद प्राइवेसी एंड ऐप एन्क्रिप्शन, इस पर क्लिक करेंगे। ये फेस लॉक से खुल जाएगा या फिर अपना फिंगरप्रिंट यूज़ कर लें या pattern lock. और इसके बाद यहाँ पे मॉडिफाई प्राइवेसी पासवर्ड का ऑप्शन आ जाता है, मॉडिफाई पे आप क्लिक कर लेंगे। अभी आपका app lock कौन सा लगा हुआ है, ये वाला लगा हुआ है, तो पुराने वाला app lock एंटर कर देंगे। अब नए तरीके से app lock सेट करने के लिए बोल रहा है आपसे, तो यहाँ पे 6 डिजिट का पासवर्ड आप सेट कर सकते हैं। अगर आपको ये बहुत ज़्यादा लेंदी लगता है तो पासवर्ड ऑप्शन पे क्लिक करके आप अल्फ़ा न्यूमेरिक, 4 डिजिट, पैटर्न कोई सा भी डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे 4 डिजिट का कर देती हूँ और डाल दूँगी मैं 1 2 3 4। ये मेरा स्क्रीन लॉक भी है, 1 2 3 4, ये मैंने डाल दिया है। अब यहाँ पे बैक कर लेंगे। अब मैं दोबारा से फेसबुक खोलती हूँ तो देख सकते हैं, चाहे तो फेस, फेस लॉक से, फिंगरप्रिंट से या फिर यूज़ पासवर्ड पे जाएंगे तो देख सकते हैं 1 2 3 4 जैसे मैंने डाला ये खुल गया है। तो इस टाइप से आप app lock change कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।